हेलो अपने थमनेल देखा होगा जी हाँ बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो है अगर 31 मार्च 2023 से पहले आपने अपने डिमेट एकाउंट में नॉमनी एड नहीं करा तो आपका डिमेट एकाउंट फ्रीज हो सकता है बंद हो सकता है क्योंकि क्या होता है जब बहुत सारे लो है या नहीं करी है तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ आप कैसे चेक करोगे हमारे डिमेट एकाउंट में नॉमनी एड है या नहीं है और अगर एड नहीं है तो हम कैसे नॉमनी को एड कर सकते हैं और टेंशन बिलकुल भी मतले ना अगर आपके पास द अप्रोड में जाना है सारे वीडियोस चेक करने हैं आपको सारी इंफॉर्मेशन बल जाएगी तो अब इधर उधर के बिलकुल कोई बात नहीं करते हैं और सीधे टॉपिक पर चलते हैं तो जैसे ही आप अपश्टॉक एप को आपन करते हो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल कर आ जाता है अपर लेफ साइट में आप देखोगे आपको आपकी प्रोफाइल की आप्शन नजर आ रही है सिंपली उसके उपर क्लिक कर दो और उसके बाद आपको माई एका आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा यहाँ पर आप देख सकते हो no nominee added to your account yet add nominee का option है क्लिक करेंगे उसके उपर and सबसे उपर हमें show हो रहा है you can add up to three nominee for your debit account उसके नीचे enter the details correctly so that your application could be processed faster आपको सारे details फिल कर देने सही सही details फिल करन है कौन-कौन से details है मैं बता देता हूं जिसको भी आप as a nominee add करना चाहते हो उसका first name and last name आपको लिखना है relationship में आपको choose करना है उनके साथ आपका क्या relationship है उसके नीचे आपको date of birth का option दिख रहा है pen card उनका देना है mobile number आपको लिख देना है email address उनका देना है उसके बाद address line आ नहीं का option है तो यहाँ पर बहुत सारे options है spouse, son, daughter, father, mother, brother, friends का option यह क्योंकि आप उनको बनाओ के भी नहीं so आप अपने हिसाब से choose कर लेना मैं यहाँ पर brother choose कर रहा हूं and उसके नीचे date of birth जैसी आप उसके ओपर click करते हो आपके सामने calendar खुल कर आ जाता है आपको क्या करना ह पहले year select करना है उसके लिए हम उपर जो 2023 लिखा है उस पर click करेंगे and year को select कर लेंगे मुझे 1998 select करना है और उसके बाद हम month को select कर लेंगे माई 25th so 25th माई 1998 select हो चुका है जैसा कि आप देख सकते हो उसके नीचे आपको pen card यहाँ पर optional शो कर रहा है क्योंकि आप चाहो तो है आप पर pen number भी लिख देता हूं pen number देने के बाद आपको mobile number लिख देना है simply and जिसको भी आप normally add कर रहे हो उनका email ID भी लिख देना है फिर उसके बाद आपको address यहाँ पर fill करना होता है address line 1 compulsory है address line 2 address line 3 यह दोनो optional है so इन सारे details को fill करने के बाद आपको नीचे continue का option शो हो रह है फिर आपके सामने कुछ ऐसा interface खुलकर आ जाता है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा upload ID proof यहाँ पर add front side and add back side है तो आप आधार upload करते हो तो उसका front photo and back side का photo आपको simply upload कर देना है और उसके बाद continue पर click करना है so आप अपने next step में पहुँच पाओ so हमने दोनों side की photo को upload कर दिया है अब हम simply continue के उपर click करते हैं जैसे आप continue पर click करोगे आपको वो details show करेंगे कि आप confirm करो यही nominee है और उसके नीचे आपको nominee का share percentage लिख देना है 100 जैसे मैंने यहाँ पर 100 लिखा तो नीचे देखो add new nominee का option नहीं show हो रहा है reason है क्योंकि यार मैं हमने पूरे 100% तो एक ही बंदे को दे दिये सो जैसे ही मैं यहाँ पर 80 लिखता हूँ आपको यहाँ पर add new nominee का option show होने लगता है ऐसा इसलिए क्योंकि हमने starting में ही देखा था add up to 3 nominees तो हम 3 nominees तक को add कर सकते हैं चाहे तो 1 या 2 या 3 वो हमारे मन पर हैं और percentage of share को distribute भी कर सकते है किसी भी ratio में 80, 100, 40, 60 जैसा आप चाहूँ तो अब हम इसको वापस से 100 कर देते हैं और continue पर click करते हैं तो हम अपने next step में पहुंच पहें जैसे मैंने 100 किया वहाँ option आ रहा है e-sign with aadhar OTP यह वाला last step है और इसको आपको click करना है आपको याद होगा जब आप account create कर रहे होग e-sign now के उपर click करते हैं अब हम अपने next step पर पहुंच जाते हैं एक दो second की loading होगी फिर आपको कुछ ऐसा interface शोगा simply proceed to e-sign के उपर आपको click करना है and फिर आपको sign now के उपर click करना है same process है जैसा कि हमने account opening के time पर किया हुआ था जैसा ही sign now पर click करोगे एक दो second load होगा और उस वाला इसके अंदर अपने आधार नंबर को type करेंगे फिर send OTP के उपर click करेंगे जैसी आप send OTP पर click करते हो आपके आधार काट से जो भी mobile नंबर लिंक्ट होगा उसके उपर एक OTP जाता है simply उस OTP को यहाँ पर type करना है आपको verify OTP के उपर click करना है verify OTP पर click करने के बाद 2- करना है आपको उसके पाद आपको sign successfully show करेगा आपके screen के उपर यानि आपने सारे process को successfully complete कर लिया है तो अब आपका सारा process complete हो गया है एक दो दिन में आपको update कर दिया जाएगा email के through कि आपने जिसे भी nominee add किया है वो हो चुका है आपने जिसे भी nominee add किया है उन्हें भी confirmation email मिल जाएगी I hope आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ आ गई होगी वीडियो अच्छी लगे तो like करना चैनल पर नए हो तो subscribe करना क्यूंकि इस चैनल पर यानि bull invest पर आपको share market से related बहुत सारे useful videos and playlist मलता है तो सारे playlist जरूर check out करना आज इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं next व वाचिंग वाचिंग वड़ यज वज वाचिंग अवग देए